ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। देखिए, सावन का पवित्र महीना चल रहा है और आप सब जानते हैं कि सावन का महीना देवों के देव महादेव जी को बहुत ही प्रिय है। अगर आपके जीवन में बहुत समस्या है, धन संपदा की बहुत कमी है या व्यापार है जो मंदा चल रहा है, तो आपको इस उपाय को जरूर करना चाहिए। कोई इच्छा है जो बहुत दिनों से अधूरी है, पूरी ही नहीं हो रही है, तो आपको इस उपाय को जरूर करना चाहिए। मेरे देव अधिदेव के आशीर्वाद से आपकी सारी समस्या खत्म हो जाएगी। आपको इस सावन के महीने में चावल को ऐसे समर्पित करना है, शिव जी की कृपा से आपकी खाली झोली भर जाएगी। पूज्य गुरु जी के कथा से ही सुन के समझ के आपको विस्तार पूर्वक बताने की और समझाने की पूरी पूरी प्रयास करूंगा। अच्छे से समझ के इस उपाय को करना फायदा जरूर होगा। अगर महादेव जी के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हर हर महादेव, घर घर महादेव जरूर लिख दें। देखिए, इस वीडियो में तीन बहुत ही उपाय को बताऊंगा। इसमें से जो भी आपको लगे उसे कर लेना है। देखिए, आपको लेना क्या है। आपको लेना है 11 बूंद शहद। देखिए, शहद जो है भगवान शिवजी को बहुत ही प्रिय है और सावन के महीने में शहद का बहुत ही महत्व है। और आपको लेना है 21 चावल। देखिए, चावल लेते समय आपको एक बात का ध्यान देना है। बार बार मैं आपको याद दिलाने की कोशिश करता हूं, जितने भी नए लोग हैं उनको भी और जितने लोग जानते हैं उनको भी बता देता हूं कि वो चावल कहीं से भी वह खंडित नहीं होना चाहिए। जो चावल आप 21 चावल जो ले रहे हैं वो चावल कहीं से भी टूटा हुआ खंडित नहीं होना चाहिए, क्योंकि खंडित चीजों से उपाय को करने से दोष लगता है। देखिए, शहद और चावल एक साथ भगवान शिव जी को समर्पित करने से चमत्कार हो जाता है और शिव जी बहुत ही प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि सावन के महीने में शहद और चावल का बहुत ही महत्व है। और आपको लेना है एक पात्र में जल। देखिए, जब भी शिव जी की पूजा अर्चना करें तो जल का जरूर प्रयोग करें, तो पूजा अधूरा माना जाएगा। इतना ही नहीं, अगर आप सिर्फ भगवान शिव जी की हर रोज जल अर्पित करते हैं तो आपकी मनोकामनाएं शीघ्र ही पूरी हो जाएगी। इतना सामग्री ले लेना है। अब इस सामग्री को लेकर चले जाना है भगवान शिव जी के मंदिर पर। वहां पर जाने के बाद आपको क्या करना है, इस चावल को और शहद को एक में मिला लेना है। उसके बाद इस चावल को और शहद को अपने दाहिने हाथ से लगाना है शिवलिंग पर कुछ इस प्रकार से, और 21 बार ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय मंत्र बोलते रहना है। उसके बाद इस लोटे के जल से शिवलिंग पर शिवजी को स्नान करा देना है, यानी कि शिवलिंग पर समर्पित करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र को बोलकर, तो कितनी बार ओम नमः शिवाय मंत्र को बोलना है, तो 21 बार ओम नमः शिवाय मंत्र को बोलना है और इतना धीरे धीरे जल को समर्पित करना है कि आप 21 बार ओम नमः शिवाय मंत्र को बोल सकें। बहुत ही फायदा होगा। इस उपाय को आप ऐसे भी कर सकती हैं। सबसे पहले इस चावल को इस लोटे के जल में डालना है। इस शहद को भी इसी लोटे के जल में डाल देना है। शहद को अच्छी तरीके से मिला देना है ताकि जल में शहद पूरा अच्छी तरीके से मिल जाए। उसके बाद इस लोटे के जल में से थोड़ा सा जल शिवलिंग पर यहाँ पर गणेश जी के स्थान पर समर्पित करना है। गम गणपते नमो नमो मंत्र को बोलकर, और ध्यान रहे इसमें जो चावल डाली है उसे गिरने नहीं देना है, इतना आपको विशेष ध्यान देना है। फिर थोड़ा सा जल अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करना है और यहाँ पर भी ध्यान देना है कि चावल गिरे ना, आप चावल को गिरने नहीं देना है, सिर्फ आपको जल को ही समर्पित करना है। उसके बाद शिव जी को चढ़ाना है और 21 बार श्री शिवा नमस्तु मंत्र को बोल देना है और यहाँ पर भी पूरे जल को समर्पित कर देना है, जितना भी जल इस लोटे के जल में है। उसके बाद शिवलिंग के जलाधारी से थोड़ा सा जल इस लोटे के जल में लेना है और इस जल से अपने माथे पर लगाना है और दोनों आंखों पर लगाना है। उसके बाद भगवान भोलेनाथ जी से प्रार्थना कर लेना है, हे भोले शंकर, अपने शिष्य के जीवन में आ रही को खत्म करने की कृपा करें और आर्थिक और धन की तंगी से दूर करें, संतान की प्राप्ति करें, हर हर महादेव ऐसा आपको बोलना है। और इस लोटे में जो थोड़ा सा जल को बचानी है उसे लेकर चले जाना है। घर पर इस लोटे के जल को अपने पूरे घर में छिड़क देना है। मनोकामनाएं पूरी होंगी, नकारात्मक ऊर्जा खत्म होगी, खुशियों से घर भरेगा। अब दूसरे उपाय को करने से धन की प्राप्ति होगी, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। तो इस उपाय को कैसे करना है, देखिए। इस उपाय को करने से कर्ज से मुक्ति मिलेगी, दुर्भाग्य दूर होगा, धन धान्य से घर भरेगा। बस आपको छोटा सा उपाय करना है, बहुत ही खास उपाय है। अगर आप बहुत परेशान रहते हैं या आप जैसा चाहते हैं वैसा कुछ होता नहीं है, धन की बहुत समस्या है, कर्ज से छुटकारा पाना चाहते हैं, तो आपको इस उपाय को जरूर करना चाहिए। मेरे देव अधिदेव आपकी सारी समस्या खत्म करेंगे। तो देखिए आपको लेना क्या है, आपको लेना है एक धतूरा। देखिए धतूरा जो है वो भगवान शिव जी को बहुत ही प्रिय है और इस की माह में शिवजी को धतूरा बहुत ही प्रिय है, जरूर चढ़ाना चाहिए। इसी से धन की प्राप्ति होगी और आर्थिक समस्या से मुक्ति मिलेगी। कहीं भी मिले धतूरे को छोड़ना नहीं है, आपको कहीं से भी खोज कर लाना है और आपको एक सिक्का लेना है। देखिए सावन की माह में सिक्के का बहुत ही महत्व है और सिक्के से उपाय को करने से शिवजी बहुत ही प्रसन्न होते हैं। और आपको एक पात्र में जल लेना है। अब इस उपाय को करना कैसे है, देखिए। इस सामग्री को लेकर चले जाना है भगवान भोलेनाथ जी के मंदिर पर और आपको धतूरी को फोड़कर इस लोटे के जल में डाल देना है।
उसके बाद इस छिलके को यहाँ पर रखना है। देखिए यहाँ पर जब आप जल को समर्पित करेंगे इस शिवलिंग पर तो वो जल जलाधारी के रास्ते होते हुए यहाँ पर गिरेगा। वहीं पर आपको इस धतूरे के छिलके को रखना है, आपका बहुत ही फायदा होगा। यहाँ पर रख दिए। अब आपको क्या करना है, इस सिक्के को अशोक सुंदरी की जगह ओम नमः शिवाय, ओम महालक्ष्मी नमः बोलकर रखना है। उसके बाद इस लोटे के जल को शिव जी के पर समर्पित करना है, शिव जी को स्नान करा देना है। ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुपीय मंत्र को बोलकर उसके बाद इस लोटे में थोड़ा सा जल को बचा लेना है और इस सिक्के को लेकर चले जाना है घर पर और इस लोटे में जो जल को रखे हैं उसे अपने घर में छिड़क देना है। और इस सिक्के का क्या करना है, ध्यान से सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए, अगर ये सिक्का एक का है तो 1 रुपए का कपूर नहीं मिलेगा, राइट? तब आपको क्या करना है, इस सिक्के में और पैसा ऐड करके पैसा लगा के इसका कपूर खरीद लेना है। फिर इस कपूर को अपने घर के मंदिर में या घर के मुख्य द्वार पर जला देना है, पूर्व दिशा की ओर अपना मुख करके। इससे क्या होगा, घर से नकारात्मक ऊर्जा निकल जाएगी, क्लेश खत्म होगा और घर से अंधकार निकलेगा, उजाला होगा और घर में लक्ष्मी जी भी प्रवेश करेंगी। इस उपाय को करने से बहुत ही फायदा होगा। अब तीसरे उपाय को करने से व्यापार अच्छे से चलेगा, कर्ज से मुक्ति मिलेगी, जीवन से रोग दूर होगा। इस उपाय को कैसे करना है, आपको लेना है गुड़ 3 टुकड़ा, तो आपको 3 गुड़ का टुकड़ा लेना है। देखिए कुछ इस प्रकार से। और आपको लेना है हल्दी, जी हाँ, 1 चम्मच हल्दी ले लेना है। और आपको लेना है एक पात्र में जल, उसमें क्या करना है, अक्षत को डाल देना है। अक्षत यानी कि चावल को डाल देना है। तो कितना चावल को डालना है, तो 3 चावल को डालना है। देखिए जब भी शिवजी का उपाय करें तो जल का प्रयोग जरूर कर लें और जब भी जल का प्रयोग करें तो इस लोटे के पात्र में कुछ ना कुछ जरूर डाल लें, बहुत ही फायदा होगा। इस उपाय को करना कहाँ है, तो इस उपाय को करना है तुलसी जी के जड़ में। तो कैसे करना है, देखिए इस गुड़ को और चावल को तुलसी जी के जड़ में समर्पित करना है। ओम तुलसी यानी मंत्र को बोलकर देखिए तुलसी जी के जड़ में गुड़ और हल्दी रखने से लक्ष्मी जी प्रसन्न होती है, कर्ज से मुक्ति दिलाती है, दुर्भाग्य को दूर करती है और जीवन से सारी समस्या को खत्म करती है। उसके बाद आपको इस लोटे के जल को लेकर तुलसी जी का परिक्रमा कर लेना है। तुलसी जी का जब भी पूजा उपाय को करें तो परिक्रमा जरूर कर लें, फल की प्राप्ति बहुत ही जल्दी होती है। उसके बाद इस लोटे के जल को तुलसी जी के जल में समर्पित करना है। इतना करने से जीवन से सारी समस्या खत्म हो जाएगी। जिसके लिए इस उपाय को कर रहे हैं वो आपको जरूर मिलेगा। अब आप लोग कहेंगे इस उपाय को करना कब है, तो इस उपाय को करने का गुरुजी कोई निश्चित समय को नहीं बताए हैं।
लेकिन सावन में ही करना है। इस उपाय को सावन में आप किसी भी दिन कर सकती हैं, लेकिन आप में इस उपाय को जरूर एक बार करें, ठीक है, फायदा जरूर होगा। इस तीनों उपाय से जुड़ी कोई सवाल हो या कुछ पूछना हो तो कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं, रिप्लाई मैं तुरंत दूंगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख दें। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।